And welcome back to my new blog. तो कैसे हो आप सभी लोग? I hope कि अच्छे होंगे। करते हैं आज के ब्लॉग की स्टार्टिंग मॉर्निंग टाइम से। तो सबसे पहले तो आप सभी लोगों को नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएँ। लगभग आज सभी लेडीज़ों का फास्ट होगा, मेरा भी है। एंड बहुत जगहों में तो जेंट्स भी फास्ट रखते हैं। तो आज का ब्लॉग स्टार्ट करते हैं मॉर्निंग टाइम से। तो मॉर्निंग का तो सारा काम आज सुबह ही हो चुका था, बट ये था कि मंदिर साफ़ करना, मंदिर में भगवान जी लोगों को नहलाना, माता को चुनरी चढ़ाना, ये सारा काम आज मेरा सुबह सुबह चला। तो मैं आपको दिखाऊंगी कि मैंने कैसे आज भगवान जी की पूजा करी थी एंड कैसे मैंने उनको ऊपर चुनरी चढ़ाई थी एंड मैं कल क्या क्या सामान मार्केट से लेके आई थी उनके लिए। तो मिलते हैं आगे के ब्लॉग में।
सबसे पहले आप सभी लोगों को नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं एंड happy navratri. तो दिन है ट्वेंटी सिक्स सितंबर और आज से स्टार्ट है नवरात्रि। तो नवरात्रि के टाइम पे हम नौ दिन का व्रत रखते हैं क्योंकि हम माता के नौ रूप की पूजा करते हैं। तो हर रूप अलग-अलग होते हैं माता के। तो आज फर्स्ट डे है तो घर का सारा काम करके मैं बैठ चुकी हूँ क्योंकि आज सबका फास्ट है घर में, बस बच्चों का नहीं है, मम्मी का एंड हस्बैंड का और मेरा, तीनों का फास्ट है। तो हम तीनों के तीनों को अब मंदिर में थोड़ा सा पूजा वूजा करेंगे अभी। तो सबसे पहले मैं मंदिर को अच्छे से क्लीन कर लूँगी एंड मंदिर में जितने भी भगवान थे ना वो सब के सब सिरौला जी लेके गए हैं उनको नहलाने के लिए, क्योंकि मैंने उनको बोला कि ये काम आप कर लो और मैं बाकी का काम कर लेती हूँ। तो वो आ भी चुके हैं एंड सारे बर्तन भी उन्होंने मंदिर के अच्छे से वॉश करके लेके आ गए थे। तो अब मैं मंदिर को अच्छे से ऑर्गेनाइज़ करूँगी क्योंकि अभी मेरा मंदिर पूरा खाली है। और हाँ, मेरा मंदिर बहुत छोटा है क्योंकि ना हम लोग कभी कहीं कभी कहीं रहते हैं, क्योंकि जहाँ हमारी पोस्टिंग आती है हम वहीं चल देते हैं हस्बैंड के साथ। तो इससे क्या होता है कि ज़्यादा बड़ा मंदिर रखना अभी पॉसिबल नहीं है क्योंकि ये सामान फिर जाना फिर आना बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो गाँव में तो हमारा बड़ा सा मंदिर है, बट यहाँ पे छोटा सा ही मंदिर है। और दूसरी बात, मैंने मंदिर ऊपर दीवार पे टांगा हुआ है क्योंकि कहते हैं कि भगवान जी कभी भी ज़मीन पे नहीं रहते हैं। तो एक ऊपर से एक मेरा बेटा है ना छोटा वाला, आप देखते हो उसको, थोड़ा सा शरारती है, तो इस चक्कर में भी मैंने मंदिर ऊपर ही टांगा है जब से वो पैदा हुआ है। तो अब मैं मंदिर में अच्छे से मालाएँ सब लगा लूँगी। जो ये माला थी वो मेरी लास्ट ईयर की थी, वो मैं लास्ट ईयर में लेके आई थी। और आज मैं अभी जो लेके आई हूँ, मैं mata ki chunari लेके आई हूँ, प्रसाद, रोली और माता की छोटी सी माला एंड जो पूजा की सामग्री होती है वो सब लेके आई हूँ। एंड उसके बाद मैं एक माता का श्रृंगार का सामान लेके आई हूँ। अगर बाई चांस हम मंदिर में चले गए कभी कहीं तो उस टाइम पे ये श्रृंगार मैं माता पे चढ़ाऊँगी। एंड उसके बाद अच्छे से मैंने देखे सारे के सारे भगवान जियों को रख लिया है। ज़्यादा तो नहीं है मेरे पास, पर माता भी लक्ष्मी माता है, पार्वती माता है, दुर्गा माता है एंड भगवान जी आपको देख सकते हो, हनुमान जी दिख रहे हैं, गणेश जी दिखाई दे रहे हैं। ये सब कुछ मैंने रखा हुआ है, छोटे से मंदिर में एडजस्ट कर रखा है। तो माता के लिए भी मैं छोटी सी चुनरी लेके आई थी, देखिए माता ने चुनरी ओढ़ रखी है। एंड हाँ, बचपन में ना जब कभी पूजा पाठ होती थी ना तो मुझे बहुत इंटरेस्ट आता था पंडित जी से बात करने में, बैठने, पता नहीं क्यों मुझे अच्छा लगता था। तो तब वो मुझे बताते थे कि मतलब बताते थे वो कि कभी भी ना जो हमारे गणेश भगवान होते हैं वो हमेशा पीले कपड़े के नीचे रहते हैं। पहले नीचे से पीला कपड़ा बिछाओ और ऊपर से उनको रखो, और जो हमारे माता और जो भगवान होते हैं वो सब रेड कपड़े के नीचे रहते हैं। तो यहाँ पे मुझे पीला कपड़ा मिला नहीं तो मैंने अभी रेडी रख रखा है, तो बाद में मैं उनके लिए भी पीला कपड़ा लेके आऊँगी। एंड माता के लिए मैं बड़ी सी चुनरी लेके आई थी जो मैंने मंदिर के ऊपर डाल दी है, अभी डाली थी। तो जो ये चुनरी है वो मैं कल ही लेके आई थी मंदिर में चढ़ाने के लिए। एंड लगभग सारा का सारा सामान मैंने रख लिया है। एंड ऊपर सारी मूर्तियाँ एंड सारी जो बुक्स होती है, हनुमान चालीसा, वट सावित्री की बुक थी एंड करवा चौथ की थी, ये सब मैंने मंदिर में रख लिया है। और ये तेल है जिससे हम दिया बाती करते हैं, ये तिल का तेल है, बस हम तिल के तेल की दिया बाती करते हैं और कभी-कभी घी की करते हैं जब घी फ्रेश हो या ठीक हो। एंड उसके बाद नीचे से ना एक छोटा सा सेल्फ लगा रखा है हम लोगों ने, तो बाकी का जो बचा हुआ सामान है वो सब कुछ मैं सेल्फ में रख लूँगी, क्योंकि मंदिर तो वो काफ़ी छोटा है तो उसमें इतनी जगह नहीं होती है। तो मम्मी जी भी नहा धो के आ गई है, उन्होंने भी नहा लिया है, तो वो अभी जा रखी है बाहर कपड़े डालने के लिए। और सिरौला जी भी नहा धो के सुबह ही रेडी हो गए थे। अथर्व स्कूल चला गया था और आदि घर पे ही था। तो उसके बाद अब ये पूजा करने के बाद अब जलाएंगे थोड़ी देर में दिया, क्योंकि अभी सब कुछ सामान अच्छे से ऑर्गेनाइज़ करती हूँ, फिर उसके बाद रख लूँगी। तो अच्छा लगता है ना जब हमारा फास्ट होता है, मतलब कभी-कभी ऐसा होता है कि ज़्यादा ही मतलब करने का मन करता है कि हम ऐसा कर लें, मंदिर में ये लगा लें, ये लगा लें, बट मंदिर काफ़ी छोटा है तो इतना तो नहीं हो सकता जितना हमने सोचा है। फिर भी कोशिश करती हूँ कि थोड़ा बहुत हो जाए। एंड नीचे में मैंने जितना भी आपको सामान दिख रहा है सारा मैनेज कर लिया है। और देखिए मेरा मंदिर लगभग रेडी हो चुका है। हाँ, मैं नारियल लेके आई थी कलश बनाने के लिए, बट क्या हुआ ना कि यहाँ पे जगह बहुत कम थी तो मैं कलश नहीं बना पाई। तो मैंने उस नारियल को भी और कलश के उसको भी साइड में रख दिया था बेड साइड टेबल में। और प्रसाद में मैं लेके आई थी चना और सफ़ेद वाला प्रसाद, तो उन दोनों को मैं निकाल के थोड़ा सा कटोरी में रख लूँगी। एंड उसके बाद अब तैयारी करते हैं दिया बाती करने की। और सिरला जी अपने काम में लग चुके थे और मम्मी अपने काम में लगी हुई थी, तो मैंने बोला मैं ही कर लेती हूँ दिया बाती, क्योंकि फास्ट तो सबका ही था। तो अब दिया बाती करने के लिए मैं हमेशा, मैंने पहले भी बताया है कि मैं तिल के तेल का ही यूज़ करती हूँ। तो तिल का तेल मैं डाल के बाती बना लूँगी। और बाती भी ना मैं कल लेके आई थी मार्केट से, जो बनी बनाई वाली बातियाँ होती हैं ना, तो मैं वही लेके आई थी कल मार्केट से। और उसके बाद देखिए सब कुछ मतलब अच्छे से हो चुका है, मंदिर अच्छे से साफ़ हो चुका है और भगवान जी सारे आ चुके हैं मंदिर में। एंड उसके बाद अब करते हैं दिया जलाना स्टार्ट। तो दिया मेरा जलने लग गया मैं फास्ट ना बहुत कम रखती हूँ, मतलब शायद ही ना के बराबर रखती हूँ। बस ये है कि नवरात्रि में रख लेती हूँ एक दो फास्ट, अच्छा भी लगता है और फिर शौक़ भी होता है कि सब रख रहे हैं हम भी रखते हैं, ये ये बात भी चलती है दिमाग में, ऐसा तो नहीं है कि शौक़ नहीं है। तो बस ये है, यहाँ पे हम अभी मंदिर अंदर कहीं पे जा नहीं सकते क्योंकि दूर दूर में ही है और इतना हमें पता नहीं है कि हम कहाँ जाएंगे करके। तो अभी सिरोला जी छुट्टी में है तो सोच रहे हैं कि पंचमी के दिन कहीं पे चले जाएं मंदिर में, तो देखते हैं। एंड मैंने कर ली है पूजा, तो उसके बाद हम जा रहे थे पूजा करने के बाद मार्केट की तरफ। तो देखिए सिरौला जी एंट्री कर रहे थे गेट में, तो मैं ऐसे खड़ी थी स्कूटी के बगल में। तो मार्केट से आने के बाद बच्चे भी आ चुके थे, बच्चों ने खाई मैगी और हमने अपने लिए बनाए फ्रूट्स का फलाहार। तो फ्रूट्स के फलाहार में ना मैंने सिर्फ दही, चीनी और केले का यूज़ किया था। तो मैंने चीनी डाल दी उसमें और उसके बाद उसमें दही मिला के केलों को चॉपिंग बोर्ड में चॉप करने के बाद मैंने केले उसमें ऐड कर दिए थे। ये ना बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यम्मी होता है, क्योंकि ज़्यादा नहीं आपको दिखाई दे रहा होगा इतना ज़्यादा है, लेकिन हम तीन लोग थे, मेरे हस्बैंड, मैं एंड मेरी सास, हम तीनों का ही फास्ट था। तो बस मैंने चार केले उसमें यूज़ करे थे और खाने में भी बहुत टेस्टी और अच्छा भी होता है। वैसे फलाहार के लिए ना ये चीज़ें बहुत अच्छी होती है। पहले तो मैं मखाने फ्राई करने वाली थी, बट मैंने बोला मखाने नहीं, अभी इसको इसको बना लेते हैं। तो मैं अभी मार्केट से दही भी लेके आई थी, तो मैंने फलाहार में ये बनाया और फिर मम्मी ने भी खाया, सिरोला जी ने भी खाया और हाँ आदि ने भी खाया, आदि को भी पसंद है, आदि को तो वैसे भी दही बहुत पसंद है। तो ऐसा रहा हमारे आज का पूरा सुबह से लेकर शाम तक का डे। मार्केट भी गए थे क्योंकि हमें सिरोला जी का कोलेस्ट्रॉल टेस्ट भी कराना था, तो उसका रिपोर्ट अभी नहीं आई है, देखते हैं उसकी रिपोर्ट कब आती है, तो तब तक वेट करते हैं। और उसके बाद ये भी मेरा रेडी हो चुका है, देखिए बहुत टेस्टी होता है, कभी आप लोग ट्राई करना और उसके बाद अगर ट्राई किया तो कमेंट में मुझे ज़रूर बताना कि कैसा होता है। एंड अपने ब्लॉग को अब मैं यहीं पे एंड करती हूँ और इन सबको सर्व करती हूँ केला और दही। तो अगर आपको मेरा ब्लॉग अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और चैनल को शेयर कीजिएगा। और पहली बार अगर मेरे चैनल पे आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Okay, bye bye and take care.